Hello everyone, welcome back to Domania. तो आज के इस वीडियो में हम लोग एक और जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में बात करने वाले हैं जो कि CISCO की तरफ से आया हुआ है। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि वो जॉब अपॉर्चुनिटी किस पोस्ट के लिए है, कैसे आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, क्या CTC होने वाला है, कौन कौन से बैच यहाँ पे एलिजिबल है, क्या क्वालिफिकेशन होने वाला है, इन सभी चीज़ों को आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आप मिस ना करो। वीडियो में आगे बढ़ने से मेक श्योर पहले मेक श्योर कि आप वीडियो को LIKE कर दें एंड यदि आप लोग इस तरह की वीडियो देखने में इंटरेस्टेड हो तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। अब हम लोग बात करते हैं जॉब नोटिफिकेशन के बारे में। जॉब नोटिफिकेशन CISCO की तरफ से आया हुआ है, जैसा आप लोगों को आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा। ये जो जॉब पोस्ट है वो Software Engineer के लिए है और जॉब लोकेशन आपका बैंगलोर इंडिया होने वाला है, जैसा आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा। अप्लाई करने के लिए आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ पे आप लोगों को इसका लिंक मिलेगा नोटिफिकेशन लिंक के नाम से। जो सबसे पहला लिंक होगा वो नोटिफिकेशन लिंक का होगा, नोटिफिकेशन का लिंक होगा, उस पर आप लोगों को क्लिक करना है, आप लोग इस पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। लेकिन अप्लाई करने से पहले मेक श्योर कि आप वीडियो का एंड तक देख लो ताकि बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आप अप्लाई करते टाइम में भी ध्यान ना दो, उसे हम लोग इस वीडियो में कवर कर लें। इसके साथ साथ जो हमारा दूसरा लिंक होगा वो हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक होगा, आप लोग हमारे साथ टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हो ताकि और भी बहुत सारे कंपनी कंटेंट है जैसे इंटरव्यू क्वेश्चंस, बहुत सारे क्वेश्चंस के सॉल्यूशन जो मैं पार्टिकुलर वीडियो नहीं बना सकता वो मैं वहाँ पे अपडेट करता रहता हूँ, तो आप लोग हमें वहाँ से भी फॉलो कर सकते हो या फिर हमारे साथ वहाँ से जुड़ सकते हो। इसके अलावा यदि हम लोग बात करें जॉब डिस्क्रिप्शन जो कि Software Engineer का है, तो यहाँ पे आप लोगों को कुछ सॉर्ट ऑफ लाइन्स आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएंगे, आप लोग उसे डिटेल में देख सकते हो। अब हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट बात एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो ये जॉब अपॉर्चुनिटी सिर्फ 2022 बैच के लिए है, 2021 यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। तो जैसा आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा, the requirement is for only 22 pass out candidate. यदि आप लोग 22 पास आउट हो तो आप लोग यहाँ पे वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक बने रहो, अदरवाइज आप लोग यहाँ पे वीडियो को छोड़ सकते हो और जाते जाते एक LIKE जरूर कर देना। इसके अलावा यदि हम लोग और कुछ डिटेल में बात करते हैं तो जैसे आप लोगों को Software Engineer में जो सबसे पहला पॉइंट आप लोगों को मिलेगा वो मिलेगा solid fundamental of data structure, algorithm, object oriented design and programming, solid strong knowledge on Unix and Linux operating system, Unix scripting, a good understanding of cloud-based application development like using Docker, Kubernetes, AWS services, and think about security and scalability, scalability from the group up. Solid understanding of computer science fundamentals and software engineering with an aptitude of learning new technology. तो बहुत सारी चीज़ें आपसे यहाँ पे मांगी जाएगी, तो डेफिनेटली यहाँ पे पे पैकेज भी बहुत ज़्यादा हाई होने वाला है। इसके अलावा और भी बहुत सारे रिक्वायरमेंट है, आप लोग यहाँ पे आके इसे डिटेल में पढ़ सकते हो। यदि आपके डाटा स्ट्रक्चर पर काफ़ी अच्छे कमांड है तो यदि आप लोग शॉर्टलिस्ट होते हो तो यहाँ पे प्लेसमेंट प्रोसेस में एप्टीट्यूड के साथ एप्टीट्यूड होगा, उसके बाद कोडिंग राउंड होगा। जैसे ही आप लोग इसे क्वालिफाई करोगे तो आप लोगों का टेक्निकल एंड एचआर राउंड होगा। ये कंप्लीट प्लेसमेंट प्रोसेस होता है CISCO का। इसके अलावा यहाँ पे बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आप लोगों को मिल रही है। अदरवाइज अगर हम लोग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पे आप लोग डिग्री यहाँ पे देख सकते हो, बैचलर डिग्री, मास्टर डिग्री यहाँ पे एलिजिबल है। मिनिमम आपका 8.5 CGPA और इससे ज़्यादा होना चाहिए और ये 22 पास आउट कैंडिडेट के लिए है।
तो ये सभी चीज़ें थी जो आप लोगों को पता होनी चाहिए। यदि अब हम लोग सैलरी की बात करते हैं तो इसके ऑफिशियल CISCO के करियर पेज पे ये सैलरी आपको नहीं दिख रहा होगा, लेकिन यदि इसे हम लोग बात करते हैं, गूगल पे सर्च करते हैं, यदि हम लोग देख लेते हैं salary of software engineer at CISCO, तो यहाँ से आप लोगों को बेसिक आइडिया लग जाएगा। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ट्वेल्व लाख पर एनम। तो सैलरी डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हाई होने वाला है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे रिक्वायरमेंट आपसे मांगी गई है। सीजीपीए बहुत ज़्यादा हाई है। तो यहाँ पे एक चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखना है कि आपका कंपटीशन बहुत कम होगा। तो यहाँ पे आप लोगों को ज़रूर से अप्लाई करना चाहिए यदि आप लोग इस जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए इंटरेस्टेड हो। और CISCO में काम करना हर एक का Dream होता है क्योंकि इसका work culture, work life balance काफ़ी अच्छा है। तो यदि आज का वीडियो आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को LIKE कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। एंड मिलते हैं कैसे ही जॉब अपॉर्चुनिटी के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।